सो हेलो दोस्तों, जय हिंद, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। तो स्वागत है आप सभी का Standup Classes में। तो दोस्तों finally Indian coast guard Navik के जो है एप्लीकेशन फॉर्म का लास्ट डेट कंप्लीट हो चुका है, जो कि सोलह जुलाई शाम पाँच बजे तक का था। तो उम्मीद करता हूँ आप सभी लोगों ने फॉर्म डाल दिया होगा, जिनको भी फॉर्म डालना था। बाकी जो लोग फॉर्म नहीं डाल पाए, ये आपकी गलती से हुआ है, क्योंकि मैं शुरू से ही कहता हूँ कि कभी भी लास्ट डेट का इंतजार मत करो कि लास्ट डेट में जो है फॉर्म डालूंगा। चार पाँच दिन पहले डाल लो या फिर शुरुआत में ही डाल लो, क्योंकि आपको भी पता है कि लास्ट डेट में क्या होता है, जो वेबसाइट है वो क्रैश हो जाती है या फिर सर्वर डाउन हो जाता है, ठीक है। तो अब इसके बाद आपके दिमाग में कई सारे सवाल चल रहे होंगे जिनके जवाब आपको जानने ज़रूरी हैं, या फिर जो नए कैंडिडेट हैं उनको कई सारे सवालों के जवाब जो है जानने बेहद ज़रूरी हैं। तो आप सभी से रिक्वेस्ट करता हूँ, प्लीज़ इस वीडियो को पूरा अंत तक ज़रूर देखिएगा। इसके बाद आपको जो है Coast guard की वैकेंसीज के रिगार्डिंग कोई भी डाउट आपके दिमाग में नहीं रह जाएगा, इसलिए रिक्वेस्ट है वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा। क्या क्या डाउट यहाँ पे हम लोग सॉल्व करने वाले हैं। सबसे पहले तो जो हमारा सबसे पहला डाउट होगा कि हमने फॉर्म भर दिया है तो अब तैयारी कहाँ से और कैसे की जाए। दूसरा जो डाउट है वो ये है कि इस बार टोटल कितने फॉर्म आए हैं, मतलब कंपटीशन कितना हाई रहने वाला है, ठीक है, कितने फॉर्म भरे गए हैं। फिर उसके बाद एग्जाम में Negative Marking रहेगा कि नहीं रहेगा, सबका एडमिट कार्ड आएगा कि नहीं आएगा, ठीक है। और उसके बाद जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ रहेगा वो क्या जीडी का जो फर्स्ट पेपर और सेकंड पेपर दोनों सेक्शन जो है एक ही दिन होगा या फिर अलग-अलग दिन होगा, ठीक है। तो चलो शुरू करते हैं। अगर चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक कर दो और इस वीडियो को शेयर भी कर दो ताकि सभी लोग देख सकें। सबसे पहले हम बात करते हैं कि एग्जाम की तैयारी कैसे और कहाँ से करनी है। तो एक चीज़ मैं आपको बता दूं, आप कहीं से भी तैयारी करो, मुझे उससे आपत्ति नहीं है, लेकिन अभी पब्लिकेशंस की बुक्स मत लेना, ठीक है। किसी भी पब्लिकेशन की बुक मत लेना, चाहे वो बढ़िया हो या ख़राब हो, क्योंकि अभी पब्लिकेशंस की जो बुक है वो अपडेट नहीं की गई है, सिर्फ कवर पेज बदल के बेचा जा रहा है। ये वही पुरानी जो है बुक्स हैं पब्लिकेशंस की, जो जब ऑफलाइन एग्जाम होता था Coast guard का तब का आपको प्रोवाइड कराया जा रहा है, ठीक है। कुछ भी कंटेंट उसमें बदला नहीं गया है, ठीक है। अब आपको तब तैयारी कहाँ से करनी है, अगर आप पब्लिकेशन की बुक नहीं लोगे तो आप किसी भी बेस्ट राइटर को चूज कर लो, उनके जो है डिटेल क्लासेस लो। जैसे मान लो कि आप अगर आर एस अग्रवाल के मैथ पढ़ रहे हो तो आर एस अग्रवाल का मैथ का डिटेल बुक लो, जैसे नवीन अंक गणित आता है तो उसको लेकर के आप उस वहाँ से अपने जो है हर सब्जेक्ट का डिटेल कर लो, ऐसे अलग अलग राइटर का लेकर के डिटेल कर लोगे। फिर आपके लिए प्रैक्टिस सेट आप लेकर के लगा लेना, परीक्षा ऐप से ले लो, चाहे मतलब जहाँ से भी आप ले सकते हो, ठीक है। अगर बुक ले सकते हो या फिर आपके लिए प्रैक्टिस सेट बन रहा है वो भी लेके सॉल्व कर सकते हो। अब जो है बात कर लेते हैं मतलब मुख्य पॉइंट कैसे तैयार किया जाएगा एग्जाम का। तो आपके लिए Standup Classes की तरफ से एक महा PDF बनाया जा रहा है जिसमें तीन सब्जेक्ट होंगे, सेक्शन वन के लिए है ये, ठीक है। तो तीन पीडी इसमें तीन सब्जेक्ट होंगे। सबसे पहले जीके होगा, साइंस होगा और फिर इंग्लिश होगा, यानी पाँच नंबर का जीके, पंद्रह नंबर का साइंस, सॉरी दस नंबर का साइंस और पंद्रह नंबर का इंग्लिश, टोटल थर्टी नंबर हो गए। और ये मैं पूरी गारंटी आपको दे रहा हूँ, तीस में तीस पूरा लेकर के आओगे यदि पूरी अच्छी तरीके से आपने इस महा PDF को कंप्लीट कर लिया। तो इंतजार करो, मैं डेट बता देता हूँ किस दिन रिलीज होगा, ठीक है। तीस में तीस यानी तीन सब्जेक्ट के मार्क्स आपके जो है रखे हुए हैं यदि आपने वो इंपॉर्टेंट नोट्स और क्वेश्चंस पढ़ लिए महा PDF के, ठीक है। तो ये आपका आएगा अगस्त के पहले सप्ताह में लॉन्च होगा, जिस दिन लॉन्च करूंगा वीडियो बना के बता दूंगा, बाई कर लेना, बेहद कम प्राइस रखा जाएगा ये बुक का, ठीक है। और पूरी गारंटी के साथ मैं दे रहा हूँ, एक बार विश्वास करके महा PDF लो, पढ़ो, सौ रुपये कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं है, ठीक है। लेकिन गारंटी है कि आपके जीके साइंस और इंग्लिश में नंबर नहीं कम होने दूंगा। बाकी बचा मैथ के लिए, तो मैथ का प्रैक्टिस सेट बन रहा है सिर्फ पचास रुपये में आपको जो है बारह प्रैक्टिस सेट मिलेगा और बिल्कुल आपके एग्जाम पे आधारित प्रीवियस एग्जाम से जो है प्रीवियस एग्जाम पे बेस्ड आपको बारह प्रैक्टिस सेट मिलेंगे मैथ के सेक्शन वन के लिए। अब जीडी वालों के लिए बात कर लें सेक्शन टू के लिए, तो सेक्शन टू के लिए भी प्रैक्टिस सेट बन रहा है जिसमें फिजिक्स और मैथ के क्वेश्चन होंगे, यानी नियर अबाउट बारह से पंद्रह प्रैक्टिस सेट आपको मिलेंगे जो है सेक्शन टू के सॉल्व करने के लिए। तो लेकर के सॉल्व कर लेना, उसका भी प्राइस बेहद कम रखा जाएगा, ठीक है। तो अब इसके बाद जो है जो हमारा दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट डाउट है कि इस बार टोटल फॉर्म कितने भरे गए हैं, ठीक है, टोटल कितने फॉर्म भरे गए हैं, तो ध्यान से सुनना, इस बार नियर अबाउट साढ़े चार लाख फॉर्म भरे गए हैं और वैकेंसी आप देख रहे हो तीन साढ़े तीन सौ वैकेंसी है, जिसमें डीबी में तो सिर्फ पचासी वैकेंसी है, ठीक है, ढाई सौ के लगभग जो वैकेंसी है वो आपकी चली जा रही है जीडी वालों के लिए, पचास डीबी के लिए, बाकी जो बचा हुआ है यांत्रिक के लिए चला जा रहा है, ठीक है। तो ध्यान दीजिएगा सिर्फ साढ़े तीन सौ वैकेंसीज के लिए टोटल इस बार साढ़े चार लाख फॉर्म भरे गए हैं, मतलब कंपटीशन बेहद हाई होने वाला है, तो जो आपकी तैयारी है वो भी उसी लेवल की होनी चाहिए, इसलिए महा PDF का इंतजार करो, ठीक है। अब इसके बाद जब साढ़े चार लाख फॉर्म आए हुए हैं तो ये भी जान लो कि एग्जाम जो है उसमें कोई भी Negative Marking नहीं रहने वाला है। तो Negative Marking नहीं रहेगा, इसका मतलब ये होगा कि कट ऑफ हाई जाएगा, तैयारी आपको बेहतर करनी है। अब इसके बाद जब Negative Marking रहेगा, ये भी आपका डाउट क्लियर हो गया, रहेगा या नहीं रहेगा, Negative Marking नहीं रहेगा, ये चीज़ नोट कर लेना। अब एग्जाम का लैंग्वेज क्या रहेगा, तो एग्जाम दोनों लैंग्वेज में होगा, हिंदी एंड इंग्लिश दोनों में आपका पेपर आएगा, ठीक है, टेंशन ना लो। अब चौथी चीज़ हम बात कर लेते हैं, जो हमारी चौथी चीज़ है, क्या सबका एडमिट कार्ड आएगा? जी हाँ भाई, यदि आपने फॉर्म भरा है, आपका एप्लीकेशन फॉर्म का पैसा कटा है, तो सबका एडमिट कार्ड आएगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, परेशान होने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। यदि आपके डॉक्यूमेंट में कोई दिक्कत भी है फिर भी आपको पहला एग्जाम देने का चांस दिया जाएगा, ठीक है, फेज़ वन देने को आपको मौका दिया जाएगा, भले ही आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में बाहर हो जाओ, ठीक है, लेकिन एडमिट कार्ड आएगा, ये जान लो, ठीक है। अब इसके बाद जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि क्या जीडी के लिए, मैं जनरल ड्यूटी की बात कर रहा हूँ, पहला पेपर यानी सेक्शन वन और सेक्शन टू एक ही दिन होगा। भाई एक दिन की बात मत करो, एक बार की बात करो, एक ही बार में दोनों पेपर होगा। सबसे पहले सेक्शन वन, उसके बाद जो है तुरंत पाँच मिनट के बाद जो है पाँच मिनट का रेस्ट देके सेक्शन टू शुरू हो जाएगा, या फिर हो सकता है सेक्शन वन और सेक्शन टू दोनों में कंबाइन मिले, ठीक है, जीडी वालों के लिए। तो ये चीज़ इतना उम्मीद करता हूँ ये सारे डाउट आपके क्लियर हो गए होंगे। अभी भी कोई डाउट है तो प्लीज़ आप कमेंट करके पूछ सकते हो। बाकी महा PDF का इंतजार करो, मैं गारंटी दे रहा हूँ तीस में तीस लेकर के आओगे तीनों सब्जेक्ट में, ठीक है, मतलब तीनों सब्जेक्ट मिला के तीस में तीस लेकर आओगे। बस महा PDF के जो भी कंटेंट होंगे साइंस, जीके और इंग्लिश के, वो पढ़ लेना। मतलब ये समझ लो ना कि जो बेस्ट एजुकेटर हैं आपके जो है डिफेंस में, वो सभी लोग इसमें सहयोग दे रहे हैं इसी बुक को बनाने के लिए, ठीक है। तो फिलहाल के लिए अलविदा दीजिए।